हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका Raju Electrical यूट्यूब चैनल पे। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, घंटी का बटन ज़रूर दबा लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। दोस्तों, आज की ये जो वीडियो है ये अट्ठाईस स्लॉट के ceiling fan के वेंडिंग डाटे के ऊपर बनाई गई है। इस ceiling fan का जो स्टेटर साइज है वो पंद्रह एम एम के करीब है और ये अच्छी क्वालिटी का, अच्छी कंपनी का ये एक ceiling fan का स्टेटर है। इसमें अंदर भी चौदह स्लॉट हैं और बाहर भी इसके चौदह स्लॉट हैं। इसे हमने चैन में वेंडिंग किया है और इसे अंदर और बाहर दोनों पैंतीस नंबर से इसे वेंड किया है। तो दोस्तों, यहाँ से ये ceiling fan आया है, वहाँ जो वोल्टेज रहती है वो 200, 190, 200 के करीब रहती है और उन्होंने इस ceiling fan को तीन पॉइंट पंद्रह एम एफ डी का जो कैपेसिटर है वो लगा रखा था। तो इसी कारण जो इसकी कंपनी की वेंडिंग थी उसमें दो एम एफ डी का कैपेसिटर था और उन्होंने तीन पंद्रह का लगा दिया। वोल्टेज कम होने के कारण कि पंखा अच्छा चलेगा, लेकिन इसकी स्टार्टिंग वेंडिंग है वो जल गई। तो अब उन्होंने हमें यही बताया कि हम तीन पंद्रह का कैपेसिटर लगाते हैं तभी वहाँ पे पंखा तेज़ भागता है। तो हमने इसे तीन पंद्रह जो एम एफ डी का कैपेसिटर है उसी के हिसाब से वाइंड किया है। तो आज हम इसका winding data आपको बताएंगे। तो इसे हमने पैंतीस नंबर से वाइंड किया है, अंदर भी और बाहर भी। और इसके अंदर में हमने जो टर्न दिए हैं वो दिए हैं तीन सौ पैंतालीस टर्न, तीन सौ पैंतालीस टर्न दिए हैं। अगर आप ढाई एम एफ डी का कैपेसिटर लगाना चाहते हो तो तीन सौ पैंतीस टर्न भी दे सकते हो। और बाहर में हमने इसके तीन सौ पैंसठ टर्न दिए हैं। तो इस डाटे से अगर हम इसे वाइंड करेंगे तो इसकी स्पीड है वो अच्छी रहेगी और ये हीट भी कम होगा। तो इसमें जो पेपर लगाए हमने, तो आप कोई भी पेपर लगा सकते हो। तो इसमें हमने पेपर हमने इसके अंदर में वाइट पेपर लगाया है और वाइट पेपर हमारे पास ख़त्म हो गया था, तो इसमें बाहर में हमने इसे ग्रीन सीट से वाइंड किया है। तो ये देखिए, ये हमने यूँ बारह चौदह सोलह वाली अलग अलग डाई होती है उससे वाइंड किया है और इसकी फिनिशिंग देखिए आप कितनी अच्छी ये वाइंड हुआ है और इसके कॉयल में एक भी जोड़ नहीं है कि जैसे कि ये इसमें बिना तार टूटे ये पंखा फुल वाइंड हुआ है। तो ऐसे मालूमाती वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और आगे भी ऐसे पंखे के वेंडिंग डाटे के ऊपर वीडियो हम बनाते रहेंगे, तो वीडियो को आगे शेयर भी कर दें। तो अपना बहुत बहुत सा ख्याल रखिएगा दोस्तों। वीडियो देखने के लिए सभी मित्रों का धन्यवाद। Thank you.